पूर्व चात्र संगत्ष राकेश जाचड़िया की पीट पीट कर हत्या का मामला अब्तूल पकड़ने लगा है दरसल शव बीडी के अस्पताल की मौर्शनी में रखा हुआ है और परिजन और चात्र संगत्षन एसेफाई के कारेकर्ता मांगकर रहे हैं कि जब तक आरोपियों की गिरफतारी नहीं हो जाती तब तक शव को नहीं उठाये ज़ाएगा बीडी के अस्पताल में परिजन और एसेफाई के कारेकर्ता मौझूद हैं प्रशासन और पुलिस के अधिकारी समचाईश कर रहें प्रास्थित एक रिजॉर्ट में से अपने गाउं की हो जारे थे इसी दौरान कैमपर गारी में कुछ बदमाश पहुंचे कार को टक कर उनके मारी जाजडिया कार से नीचे उनको उतार लिया राकेश और उनके साथ ही संजीव के साथ जम कर मार पीट की राकेश को सरियों से लाठियों से बुरी तर से पीटा गया और उसे वो मरा हुआ समझ कर मौकेश से भाग निकले संजीव की सूचना पर राकेश के पिता और कुछ लोग गारी लेकर मौके पर पहुंचे राकेश को जुनजुनू के बीडी के अस्पताल में पहुंचाया गया जहां पर डॉक् से मृत खोशित कर दिया जानकारी में बात सामने आई है कि राकेश से जुड़ा हुआ प्रतिनधी था उसने हाल ही में चुनाव में हिस्सा लिया था से फाई जिला ध्यक्ष पंकज गूर्चर ने बताया कि राकेश की हत्या चुनावी रंजिश में की गई है चातर संग चुनावों के बाद लगाता उन्हें धमकियां दी जा रही थी चातर संग चुनावों के दौरान मारपीट की कोशिच भी की गई प्रकरन में फिलाल पुलिस ने रिपोर्ट दर्च कर ली है कोतवाली थाने में रिपोर्ट दर्च की गई है इलाके के हिस्ट्री शीटर देश बंधू दिनेश मालसरिया गबबर राजू फोजी नर्सिंग पुरा मुरार का कॉलेज में अध्यक्षपत के प्रत्याशी रह हम बताय जा रहा है सब्सक्राइब बताय था कि जिले के अंदर ये सटा करने वाड़े लोग सराव माफिया लोग और ऐसे लोग जो आदतन अपरादी है खुद जिसने चुनाओ लड़ा वो कोतवाली थाने से एक साल के लिए पाबंद हो चुक है पुलीस पर उन लोगों ने फाइरिंग कर चुक है ऐसे लोग चुनाओ के अंदर आते हैं और उनके अंदर एचस भी है और सबसे बड़ी सरम की बात है कि एक कोतवाली थाना उनको से देता है एचस होने के बाद उनको पाबंद नहीं करता है कि आप भी सेरिय में नहीं आ सकते है आपका एडमिशन नहीं है हमने जिले के एसपी को भी ग्यापन दिया था उसमें बताय था कि या तो चातर संग चुनाओ से पहले या चातर संग चुनाओ के बाद कोई बड़ी गटना हो सकती है लेकिन मैं यह मानता हूँ कि यह जो आज यह गटना हुई है इसके अंदर जरूर परसासन की भी से है परसासन की से के भी नहीं गटना नहीं हो सकती है